नमस्ते दोस्तों, हिंदी की कालजयी कहानियों और उपन्यासों के चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ प्रसिद्ध लेखिका गौरा पंत शिवानी जी का रोमांचकारी, चर्चित और बहुत प्रसिद्ध उपन्यास भैरवी। उपन्यास को मैं चार भागों में सुनाऊंगी। चारों भागों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जिससे आप निर्बाध रूप से पूरे उपन्यास का रस ले सकें। शिवानी जी के इस रोमांचकारी उपन्यास में सिद्ध साधकों और विकराल रूप धारिणी भैरवियों की दुनिया में भटक कर चली आई भोली निष्पाप चंदन एक ऐसी मुक्त बंदिनी बन जाती है जो सांसारिक प्रेम संबंधों में लौटकर आने की उत्कट इच्छा के बावजूद अपनी अंतरात्मा की बेड़ियां नहीं त्याग पाती और सोचती रह जाती है, क्या वो जाए, पर कहाँ। आरंभ करती हूँ शिवानी जी का प्रसिद्ध उपन्यास भैरवी का भाग एक। आकाश की नीलिमा मानो उस अरण्य को चीरती हुई झपाटे से नीचे उतर आई थी। प्राचीन वट और अश्वत्थ के धूमिल वृक्ष मौन साधकों की तरह अचल खड़े थे। वो उस खुली खिड़की से बड़ी देर से इन्हीं वृक्षों को देख रही थी। क्या इन वृक्षों की पत्तियां भी अरण्य की मूल भयावहता से सहम कर हिलना भूल गई थीं? उसने करवट बदलने की कोशिश की। जरा हिली कि रग रग में दर्द दौड़ गया। वो कराह उठी। उस दिन सिसकी में डूबे हुए करुण निश्वास को सुनकर कोठरी के किसी अंधेरे कोने पर लगी खटिया से कूद कर थुलथुले बदन वाली एक प्रौढ़ा उसके चेहरे पर झुक गई। जय गुरु जय गुरु की रट लगाते हुए वो प्रौढ़ा अपना चेहरा उसके इतने निकट ले आई कि जर्दा किमाम की महक किसी तेज गंध वाली अगर की धुनी की याद ताज़ा करते हुए उसकी सुप्त चेतना को झकझोर गई। उसने सहम कर आंखें मूंद ली। बेहोशी का बहाना बनाए वो लेटी ही रही। प्रौढ़ा सन्यासिनी बड़बड़ाती हुई एक बार फिर अपने अंधकारपूर्ण कोने में खो गई। ओफ, कैसी भयावह आकृति थी उस सन्यासिनी की। ऊंची बंधी गेरुआ मर्दाना धोती, जिसे उसने घुटनों तक खींचकर कमर की विराट परिधि में ही आंचल से लपेट कर बांध लिया था। परतों में झूल रहे नग्न उदर से लेकर तुम्बी से बंधनहीन लटके स्तनों तक रक्त चंदन का प्रगाढ़ लेप, जिसकी रक्तिम आभा उसके रूखे खुरदुरे चेहरे को भी ललछौहा बना गई थी। एक तो मेरुदंड की असह्य वेदना, उस पर सन्यासिनी की वो रौद्र मूर्ति। उसने आंखें बंद कर लीं, पर कब तक वास्तविकता से ऐसे आंखें मूंदे अचेत पड़ी रहेगी? क्या जीवन भर उसे ऐसी ही भयावह भगवा मूर्तियों के बीच अपनी पंगु अवस्था बितानी होगी?
और फिर उस भयानक काल कोठरी की अमानवीय निस्तब्धता ही उसका गला घोट देने के लिए पर्याप्त थी। देखा जाए तो वो कोठरी थी ही कहाँ, किसी मालगाड़ी के बंद डिब्बे सी सकरी गुफा थी जिसकी एक दीवार को तोड़ फोड़ कर एक नन्ही सी टेढ़ी खिड़की बना दी गई थी। खिड़की भी ऐसी कि कभी अपने बंकिम गवाक्ष से मुट्ठी भर ताजी हवा का झोंका लाती भी तो दूसरे क्षण उसी तत्परता से फटाफट अपने अनाड़ी जर्जर पट मूंद कर दूसरे झोंके का पथ स्वयं ही अवरुद्ध भी कर देती। कभी कभी कोने में जल रही धूनी के धुएं की कड़वी दुर्गंध से उसका दम घुटने लगता। चंदन के जी में आता कि वो भागकर बाहर चली जाए, पर भागेगी कैसे? उस दिन विवशता की सिसकी उस गुहा की नीची झुक झुक आती छत से टकराकर गुरु गंजना सी गूंज उठी थी और वो चंडिका सी वैष्णवी उसके कुमलाए आंसुओं से भीगे चेहरे पर एक बार फिर झुककर बाहर भाग गई। थोड़ी देर में कई कंठों का गुंजन उसके कानों से टकराने लगा, पर वो दांत से दांत मिलाए आंखें बंद किए पड़ी रही। बादलों से अधढके दूज के चांद का थका हारा सा प्रकाश उसके पीले चेहरे पर फैला हुआ था। बड़े बड़े मुदे नयनों की कोर पर टपकी आंसुओं की बूंदें गौर से देखने पर नजर आ ही जाती थीं। देखा ना, होश में आ गई है। होश में ना आई होती तो आंखों में आंसू आते। दो बार तो मैंने इसे कराहते हुए सुना। वही सन्यासिनी कहे जा रही थी। मैं तो कहती हूँ गुसाई, कहीं भीतर भारी गुम चोट खा गई है। आज आठवां दिन है, पानी की एक बूंद भी गले के नीचे नहीं उतरी। किसी की मोटर मंगाकर इसे शहर के बड़े अस्पताल में पहुंचा दो। नहीं, नगाड़े पर पड़ती चोट सा एक कठोर स्वर गूंज उठा। ये मरेगी नहीं। जय गुरु, जय गुरु। सन्यासिनी कहने लगी, गुरु का वचन क्या कभी मिथ्या हो सकता है? ये लीजिए, चरण नई चिलम भर कर ले आई, आप विश्राम करें। मैं तो इसके पास बैठी ही हूँ। जब आपने कह दिया कि ये नहीं मरेगी तब फिर हमें कोई डर नहीं रहा। क्यों री चरण, चिलम भरना भूल गई क्या? गांजे के दम से अवरुद्ध गुरु का स्वर चरण से बेदम चिलम की कैफियत मांगने लगा। अरे भूलेगी कैसे, असल में इस ससुरी की हमने आज खूब पिटाई की है। सन्यासिनी ने अपनी चौड़ी हथेली खटिया पर टिका दी। क्यों, आज क्या इसने फिर हमारी सप्तमी चुरा ली? और क्या, गिनकर पांच पुड़ियाँ धरी थी, आज जब आपकी चिलम सजाने को ढूंढने लगी तो देखा तीन ही पुड़ियाँ हैं। हम समझ गईं, आखिर सांप का पैर तो सांप ही चीनता है ना गुसाई। हमने हरामजादी को उजाले में खींचकर आंखें देखी तो एकदम लाल जवा फूल, बस चोरी पकड़ ली। सत्रह की पूरी नहीं हुई है और लगाएगी गांजे का दम, वो भी गुरु का गांजा। बस तीन चिमटे ऐसे दिए कि पीठ पर गुरु का त्रिशूल उभर आया है।
अच्छा अच्छा, अब जो हो गया सो हो गया, हाथ वाथ चलाना ठीक नहीं है। माया चलो सो जाओ, हमें राघव ने बुलाया है, बर्दवान से कोई रामदासी कीर्तनिया आया है, हम कल तक लौटेंगे। गुरु का कंठ स्वर की सप्तमी के रंग में रंग गया था। खड़ाओं की क्रमशः विलीन होती खटखट से चंदन आंखें बंद होने पर भी गुरु के विदा हो चुकने के संबंध में आश्वस्त हो सकी। वैष्णवी उठी और उसके उठते ही उसकी देह गरिमा से एक कोने को झूला सी बन गई मूंज की खटिया एक बार फिर अपना संतुलन लौटा लाई। अब तक नीचे अतल जल में डूबती हल्की पोटली सी ही चंदन सहसा ऊपर उठाई। थोड़ी ही देर में कोने की खटिया से वैष्णवी की नासिका गर्जन से आश्वस्त होकर उसने आंखें खोल लीं। गगन की दृष्टा चांदनी अब पूरे कमरे में रेंगती फैल गई थी। कृपण वातायन से घुस आया हवा का एक उदार झोंका उसे चैतन्य बना गया। पहली बार अनुसंधानी दृष्टि फेर फेर कर उसने पूरे कमरे को ठीक से देखा। कितनी नीची छत थी, लगता था हाथ बढ़ाते ही वो छत की बल्लियों को छू सकती है। धुएं से काली पड़ी हुई काठ की उन मोटी मोटी बल्लियों के सहारे कई गेरुआ पोटलियां झूल रही थीं। खूंटियों पर टंगी गेरुआ धोतियां, दो तीन बड़े बड़े दानों की रुद्राक्ष कंठियां और काले चिकने कमंडलों को देखकर इतना समझने में उसे विलंब नहीं हुआ कि वो वैरागियों की किसी बस्ती में आ गई है। अचानक उसी भटकती दृष्टि कोने में गड़े एक लंबे सिंदूर पुते त्रिशूल पर निबद्ध हो गई। निर्वात दीप की शिखा हवा में झूम रही थी। त्रिशूल पर लाल और सफ़ेद चीथड़ों सी नन्ही ध्वजाएं फड़फड़ा रही थीं और ठीक त्रिशूल के नीचे पड़े थे स्तूपीकृत नरमुंड। भय से चंदन कांप उठी। बड़ी मुश्किल से काबू में आए हुए उसके होश हवास फिर गुम होने लगे। क्या ये किसी कापालिक की गुहा थी या किसी शमशान साधक का आश्रम? सन्यासिनी का नासिका गर्जन और भी ऊंचे अवरोह के सोपान पर हुलसने लगा। ठंडे पसीने से तरबतर चंदन सारी रात दम साधे सतर लेटी रही। भोर होने से कुछ पहले न जाने कब उसकी आंखें लग गईं। आंखें लगी ही थीं कि उसे लगा किसी ने उसके ललाट का स्पर्श किया है। न चाहने पर भी उसकी आंखें खुल गईं। एक हबशी का सा काला चेहरा उसकी ओर बढ़ रहा था। काले चेहरे पर अंगारे सी दहकती दो लाल लाल आंखें देख शायद वो जोर से चीख ही पड़ती कि सहसा मोती से दमकते दांतों की उज्ज्वल हंसी देखकर आश्वस्त हो गई। ये हंसी तो मैत्री का हाथ बढ़ा रही थी। भूख लगी है क्या? स्निग्ध हास्योज्ज्वल प्रश्न के उत्तर में बिस्तर से लगी असहाय देह सिसकियों में टूट कर कांपने लगी।
छी, रो मत, ऐसे रोने से तबीयत और खराब होगी। रुको, मैंने अभी दूध गर्म किया है, जैसे भी हो थोड़ा बहुत गुटक लो। थोड़ी देर में वो कांसे के चपटे कटोरे में भरकर दूध ले आई। सहारा देकर उसने चंदन को बैठाया और दूध का कटोरा उसके क्षुधातुर होठों से लगा दिया। एक ही सांस में वो पूरा कटोरा खाली कर गई। उस काली लड़की ने बड़े यत्न से उसे एक बार फिर लिटा दिया। चुपचाप लिटी रहो, समझी? वो हंसकर कहने लगी। मैं मंदिर को झाड़ पोंछ कर अभी आती हूँ, थोड़ा समय लगेगा। मंदिर जरा दूर है ना, इसी से। वो अनर्गल बोलती जा रही थी। लौटते मैं तुम्हारे लिए प्रसादी के केले भी लेती आऊँगी। बाहर से सांकल चढ़ाए दे रही हूँ। आज कोई है नहीं, गुरु महाराज बाहर गए हैं और माया दीदी अपने पुराने अखाड़े में गई हैं, कल तक लौटेंगी। भगवान करे उनकी नाव वहीं डूब जाए। वो फिर हंसने लगी। क्यों जी, तुम तो कुछ बोलती ही नहीं हो, गूंगी हो क्या? इस बार उस काली लड़की ने उसकी ठोड़ी पकड़ ली। ये चंचल लड़की बस एक पतली सी भगवा साड़ी पहने थी और उसे भी ऊंचे बांधे हुए थी। साड़ी की पतली भांजों से झांकते हुए उसके पुष्ट यौवन की झलकियां देखकर चंदन नारी होते हुए भी लजाकर रह गई, किंतु उस वनकन्या को लज्जा के लिए अवकाश ही नहीं था। अच्छा जी, नई भैरवी, इतने दिनों तक क्या तुम सचमुच दिन रात बेहोशी में पड़ी रही थी? चंदन ने इस बार भी कुछ उत्तर नहीं दिया। हाय राम, सचमुच ही गूंगी हो क्या? राम रे राम, ऐसा गंधर्व किन्नरियों का सा रूप दिया और मुंह में एक छटंकी जीभ नहीं दे पाया। वाह रे भगवान वाह, इसी दुख से तुम चलती रेलगाड़ी से कूद पड़ी थी क्या? चंदन असहाय करुण दृष्टि से अपनी इस विचित्र अपरिचिता सहचरी को देखती रही। बाप रे बाप, हिम्मत तो तुम्हारी कम नहीं है जी। हमारा तो उस कलमुहे इंजन को देखते ही कलेजा धड़कने लगता है। और जानती हो कहाँ गिरी थी तुम? सुना है सांप को देखकर पक्षी मंत्रमुग्ध हो जाता है। किसी ऐसे ही मंत्रमुग्ध पक्षी की तरह चंदन इस बड़ी बड़ी आंखों वाली जंगली लड़की की लच्छेदार बातों में बंद कर रह गई। ठीक जलती चिता से आधे गज की दूरी पर। जरा भी और तेजी से गिरी होती तो घोषाल बाबू के लड़के के साथ सती हो जाती। वनकन्या ने अपनी बात पूरी की और जोरदार ठहाका लगाया। चंदन को मौन देखकर उसने खुद ही बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाया। तुम्हारा भाग्य अच्छा था जो गुरु उस दिन शिव पुकुर के महाशमशान में वट तले साधना करने चले गए थे। नवेंदु घोषाल के जवान लड़के की अज्जली चिता छोड़कर ही लोग तुम्हें हवा में तैरती लाश समझ भूत भूत करके भाग गए, तो गोसाई तुम्हें कंधे पर रखकर आधी रात को द्वार खटखटाने लगे। मैंने ही द्वार खोला। पहले तो घबरा गई, ऐसे मुर्दा घर लाकर तो कभी शव साधना नहीं करते थे गुरु, फिर आज कंधे पर मुर्दा कैसे ले आए? फिर तुम्हें मेरी खटिया पर सुलाकर लगे हाँक लगाने, माया, ओ माया।
माया ससुरी एक बार दम लगाकर फिर क्या कभी इस लोक में रहती है? नहीं उठी तो मुझसे बोले, देख चरण, अमावस के दिन चिता के पास गिरी होती तो आश्रम को अपूर्व तोहफा जुटता। जलती चिता, वो भी अकाल मृत्यु प्राप्त ब्रह्मचारी तरुण की चिता। पर फिर भी स्वयं विधाता ने इस नई भैरवी को प्रसादी रूप में पटका है। बीच शमशान में, वो शिवपुकुर का महाशमशान, जहाँ दिन हो या रात एक ना एक चिता जलती ही रहती है। तू इसकी देखभाल करना, समझी? और मैं रात भर तुम्हारे सिरहाने बैठी रही। सच पूछो तो मैं तुम्हें मुर्दा ही समझे रखवाली कर रही थी। गुरु शव साधना तो नित्य करते ही रहते हैं। किशोरी के शव को इस बार शायद धुनी रमा कर घर पर ही साधेंगे। पर तुम्हारे कलेजे पर हाथ धरा तो जान गई कि तुम मुर्दा नहीं हो। ये कोई मठ है क्या? क्षीण स्वर में चंदन ने पूछा और उसके प्रश्न के साथ ही वो काली लड़की उससे लिपट गई। तब तुम गूँगी नहीं हो? इतनी देर तक गूँगी बनी क्यों ठग रही थी जी? तुमने मुझे कुछ कहने का अवसर ही कब दिया? इस बार चंदन हँसी। सच ही तो कह रही थी वो, बकर बकर करती हुई ये मुखरा लड़की चुप ही कहाँ हुई थी? क्या नाम है तुम्हारा? चंदन ने ही फिर पूछा। चरण चरण दासी, और तुम्हारा? उसकी मोहक हँसी पल भर में उसके डूबते काले व्यक्तित्व को संभाल लेती थी। मोटे अधरों पर थिरकती मधुर हँसी का मोहक माधुर्य तीखी नाक के रास्ते चढ़कर उन बड़ी कर्णचुंबी आँखों में काजल की सुरमा रेखा बनकर संवर जाता। चंदन, वाह, कैसा मेल खाता है तुम्हारी देह के रंग से। इतनी गोरी कैसे हो गई जी तुम? माँ बाप में से कोई अंग्रेज़ था क्या? क्यों? चंदन को हँसी आ गई। उसके सरल प्रश्न को सुनकर वो क्षण भर को पीठ की व्यथा को भी भूल गई। एक बार माया दीदी अपने पुराने अखाड़े के लोगों से मिलने नैमिषारण्य गई थीं। हम भी साथ थीं। वहाँ सीतापुर के गार्ड बाबू अपनी पगली बिटिया को भभूति लगवाने लाते थे। एकदम तुमसी ही गोरी थी। वो गार्ड बाबू थे निखालस साहब, मेम थी काली कलूटी और बिटिया ऐसी गोरी चिट्टी की छुओ तो दाग लग जाए। चलूँ अब कहीं माया दीदी आ गई तो बहुत बिगड़ेंगी। वो आंचल को कमर से लपेटती चली गई। चंदन एक बार फिर अकेली रह गई। उसके जी में आ रहा था कि वो एक बार फिर अपनी अचेतन अवस्था में डूब जाए। एक अज्ञात भय की सिहरन रह रहकर उसे कपा रही थी। वो भागना भी चाहेगी तो कैसे भाग पाएगी? चारों ओर गहन वन, सम्मुख बाहें पसारे शिव पुकुर का महाशमशान, अनजान परिवेश, विचित्र संगी साथी। और फिर इस पंगु अवस्था में पलायन कैसे संभव होगा?
उसने पलंग की पाटी का सहारा लेकर उठने की चेष्टा की। दो कदम चलने पर ही पैर डगमगाने लगे। वो पलंग पर बैठकर हांफने लगी। लेकिन इस बात की खुशी हुई कि पीठ की हड्डी निश्चय ही टूटी नहीं है। यदि टूटी होती तो वो क्या सतर चाल से ये चंद डग भी भर पाती? वो एक बार फिर खड़ी हुई। इस बार दीवार का सहारा लेकर वो द्वार तक चली गई। बड़े आत्मविश्वास से सधे कदम रखती वो पलंग पर लौट आई। पीठ में दर्द अभी था, पर हड्डी में इस बार वैसी असह्य शूल वेदना नहीं उठी। कुछ दिनों तक एकांत में ऐसी ही चहलकदमी करती वो निश्चय ही अपनी मांसपेशियों की खोई हुई शक्ति फिर पालेगी। इस सुखद अनुभूति से पुलकित होकर वो एक बार फिर लेट गई। अचानक उसकी दृष्टि एक कोने में गहरे कथरी से बंधी टोकरी पर पड़ी। टोकरी का ढक्कन जैसे किसी जादुई चमत्कार से हिलता डुलता क्रमशः हवा में ऊपर उठता जा रहा था। सहसा एक अदृश्य झटके से ढक्कन नीचे गिर गया और कथरी की शिथिल गांठों को ठेल खोलता एक काला चमकता नाग फन फैलाता फूतकार छोड़ता अपनी चिरी हुई जीभ लपलपाने लगा। चंदन थर-थर कांपती सर्वथा अवश पड़ी रही। कुंडली खोलता विषधर भयावह रूप से फन फैलाए झूमने लगा। इस बार चंदन अपनी चीख नहीं रोक पाई। उसी चीख को सुनकर एक मूर्ति द्वार पर आकर खड़ी हो गई। क्या बात है? अंग्रेजी में पूछे गए प्रश्न को सुनकर वो चौंक उठी। सारी देह पर भस्म, कंधे तक फैली उलझी कुछ सुनहरी कुछ भूरी जटाएं, आरक्त चक्षु और नग्न देह। चीख क्यों रही थी? इस बार प्रश्न का उत्तर दिया स्वयं क्रुद्ध विषधर की फूतकार ने। ओह! वो उदासीन सहसा ठठाकर हंसने लगा। कैसी अद्भुत हंसी थी, जैसे किसी ने ऊंची पर्वत श्रेणी से बहुत बड़ी शिला नीचे लुढ़का दी हो। भोले के कंठहार ने डरा दिया लगता है, क्यों? फिर वो लंबी लंबी डग्गे भरता उसी पिटारी की ओर बढ़ गया। अब मानो वो चंदन की उपस्थिति भी भूल गया। खाना मांग रहा है मेरा बेटा, लगता है चटोरी चरण आज इसके हिस्से का सब दूध पी गई। बेटे का कांसे का कटोरा तो रीता पड़ा है। यही नालिश कर रहा है ना? चंदन का कलेजा धक धक कर उठा। कांसे के कटोरे का दूध तो चरण ने नहीं, उसी ने पिया था। आने दे चरण को, वो कह रहा था, आज उसकी नीली देह को डसकर और भी नीली कर देना अच्छा। फिर उसे टोकरी से उठाकर अपनी नग्न छाती पर लगाकर ऐसे दुलारने लगा जैसे वो सचमुच ही उसका लाडला बेटा हो। मूक नालिश करते नागराज को अब उसने अपनी ग्रीवा में लपेट लिया और कभी स्नेहपूर्ण आश्वासन से विचित्र कंठहार सहलाता वो बाहर चला गया।
अभी बताशा डालकर दूध पिलाऊंगा अपने बेटे को। फिर अपने विषधर पुत्र को दूध पिलाकर क्या यहीं सुलाने लाएगा वो नंगा अवधूत? और यदि अपने अंगारे सी दहकती आंखें चमकाता, उलझी जटाएं फैलाता, वो अपना दुर्दांत चेहरा विवश पंगु असहाय पड़ी चंदन के चेहरे से ही सटा बैठा, तब क्या कर लेगी वो? कंठहार से कंठ का स्वामी तो कुछ कम भयावना नहीं था। उसका चेहरा वो ठीक से नहीं देख पाई थी। उसने देखी थी केवल लाल आंखें और भस्म पुती छाती। गुफा में दूसरा द्वार होता तो वो अपने समस्त मनोबल की बैसाखियां टेकती भाग निकलती, पर जिस द्वार से वो गया था उससे वो जाती भी तो शायद अवधूत से ही टकरा जाती। हवा के अप्रत्याशित झोंके सा वो लौटा, हाथ में कटोरा और उसके गले में लिपटा लाडला। उसने एक बार भी चंदन की ओर नहीं देखा। दूध का कटोरा खाली होते ही उसने उस तक्षक की चिकनी मोटी देह ऐसे यत्न से उतारी मानो हीरों का हार उतार रहा हो। फिर इस बहुमूल्य आभूषण को उसने तहा कर टोकरी में रख दिया और तब चंदन ने एक आश्चर्यजनक नाटकीय घटना देखी। अवधूत झुका, टोकरी में कुंडली मारे तक्षक ने सिर उठाया। अपनी जीभ स्वामी के अधरों तक लाकर वो फिर टोकरी में दुबक गया। मानव और उसके जन्म जन्मांतर के शत्रु का मैत्री चुंबन देखकर चंदन की विस्फारित दृष्टि पल भर को स्थिर बन गई। वो एकटक उस औघड़ सन्यासी को देखती रही। सन्यासी ने टोकरी को बांधा और धरा पर गड़े त्रिशूल के सम्मुख पालथी मारकर बैठ गया। फिर क्षण भर में उसने इधर उधर बिखरी हुई अव्यवस्थित लकड़ियों का त्रिकोण बना डाला। एक दीर्घ स्थायी धुनी की सृष्टि कर पूरे कमरे को धुएं से भर दिया। सन्यासी की अब तक अस्पष्ट आकृति सहसा खिड़की खुलने पर स्पष्ट हो उठी। अंग भर में पुती भस्म, आश्चर्यजनक रूप से लंबा कद और बैठने की अडिग मुद्रा देखकर लग रहा था जैसे धूल गर्द के अंबार से ढकी कोई धातव मूर्ति हो। कमरे में रहने पर भी वो जैसे बाह्य ज्ञान से शून्य था। बिस्तर पर पड़ी सुंदरी चंदन की उपस्थिति की ओर से सर्वथा उदासीन, गंभीर चेहरा और उस गांधीर्य को चीर कर पूरे कमरे में फैल रही एक तेजोमय दीप्ति। चंदन एकटक उसे देखती जा रही थी। कैसा शांत चेहरा लग रहा था, ना तीक्ष्णता, ना क्षण भर पूर्व चरण के प्रति उठ रहा क्रोध का भपका। अद्भुत बाल सुलभ स्निग्ध हंसी से रंगी भस्मपुती आंखें और उसी भस्म के मस्कारा से रंगे हुए लड़कियों के से रेशमी बाल। किसे देख रहा था वो पागल योगी? अपने दुलारे तक्षक को, राग से ठंडी धुनी को, या त्रिशूल के नीचे पड़े नर कंकाल के स्तूपीकृत पिरामिड को?
उस निर्विकार नग्नता को देखकर भी चंदन को भय नहीं हुआ। बीच बीच में वो अपने लंबे चिमटे से बुझती धुनी की राख को खेलता और अपनी शिशु सुलभ हंसी से चमकते हुए चेहरे को और नीचे झुका लेता। वो हंस रहा है, ये चंदन उसकी हिलती चौड़ी पीठ को देखकर ही समझ लेती। पर कौन सी स्मृति उसे ऐसे गुदगुदा रही थी? अचानक एक झटके से वो जलती धूनी में चिमटे का कड़ा प्रहार कर उठ गया। चिमटे की चोट से जलती धूनी के मुट्ठी भर अंगारे पूरे कमरे में फुलझड़ी की बौछार से बिखर गए और राख मिश्रित धुएं के गुब्बारों से चंदन का दम घुटने लगा। उसने आंखें बंद कर लीं। पता नहीं अब ये पागल बाबा क्या कर बैठेगा। आंख खुली तो धुआं पूरे कमरे में फैलता द्वार से निकलने लगा था और उसी विलीयमान धूम्र रेखा को चीरती चरण हाथ में पूजा की थाली लिए बढ़ रही थी। लो, आज तुम्हारे भाग्य से प्रसादी में खूब सारे केले चढ़े थे। तीन चार केले चरण ने उसकी चारपाई पर डाल दिए। फिर वो उकसाई गई धुनी को देखकर घबरा गई। हाय राम, गुरु क्या आज अबेला ही लौट आए? लगता है आज शमशान में कोई अभागा फूकने नहीं आया और जरूर इस कलमुहे ने मेरी नालिश की होगी, क्यों है ना? बंद पिटारी की ओर उसके इंगित को चंदन समझ गई। इसके हिस्से का दूध तुमने मुझे क्यों पिला दिया चरण? चंदन के पास ही थाल रखकर चरण धम्म से बैठ गई। अच्छा तो गुरु महाराज लौट आए। अब वो लौट आए हैं तब माया दीदी भी आती ही होंगी। उन्हें तो उनके आने और जाने की खबर जैसे हवा से मिल जाती है। फिर तुम्हारे पास मुझे वो बैठने देगी? अच्छा अब बताओ जी, तुम रेलगाड़ी से खुद ही कूद गई थी या किसी ने ढकेल दिया था? कदली ग्रास सहसा चंदन के गले में अटक गया। उसे लगा वो इस वन मृगी सी आंखों वाली सरल वनकन्या के सम्मुख मिथ्या भाषण नहीं कर पाएगी, पर वो कुछ उत्तर देती इसके पहले ही त्रिशूल के घुंघरू छमकाती माया दीदी द्वार पर खड़ी हो गई। मैं जानती थी, खूब जानती थी। माया दीदी ने अपने पुरुष कंठस्वर की वज्र हुंकार से पूरी गुफा गुंजा दी। ये तुम्हारे पास बैठी बातें मार रही होगी। आज मंगलवार है, मंदिर में एक ही बजे भीड़ जमा हो जाएगी। बुहार आई या नहीं? अप्रसन्न अबाध्य मुद्रा में चरण हाथ बांधे बैठी रही। वो कब की मंदिर हो आई है, ये सब उसने नहीं कहा। भूखी प्यासी दो मील चलकर आ रही हूँ, माया दीदी कहने लगी, पर इस अभागी के रहते मुझे इतना भी सुख नहीं कि ये मुझसे इतना तो पूछ ले, दीदी तुमने कुछ खाया या नहीं? इसी से चलने लगी तो बहन ने साथ चबेना बांध दिया। कहने लगी, दीदी वो कलूटी तो मुझे पानी को भी नहीं पूछेगी, तेरा खाया पिया ना निकाल ले वही बहुत है। फिर उसने अपनी पुष्ट जांघों पर गेरुआ पोटली धर कर मोटी मोटी चने की रोटियां निकाल लीं। बीच बीच में अचार की फांक चाटती वो एक के बाद एक मोटी रोटियों की गुजिया सी बनाकर उदरस्थ करने लगी तो चंदन की क्षुधा अचानक हृदयहीन शत्रु बनकर उसके जिह्वाग्र पर चढ़ाई। उसके जी में आया कि वो उसके हाथ से रोटी छीनकर खा ले। शायद उसकी लोलुप क्षुधातुर दृष्टि की याचना वैष्णवी ने देख ली।
क्यों जी, ऐसे क्या देख रही हो? खाओगी क्या? आज तो खूब होश में हो, क्यों? फिर उसने व्यंग्यात्मक हंसी से उसको छेद कर एक रोटी ऐसे थमाई जैसे दीन भिक्षुक की झोली में बड़ी अनिच्छा से अपने मुख का ग्रास डाल रही हो। किंतु चंदन की क्षुधा के विकराल सर्वभक्षी रूप के सम्मुख आत्मसम्मान किसी कायर मित्र की ही भांति दुबक कर अदृश्य हो गया था। उसने लपक कर रोटी थाम ली। लगता है चटोरी चरण ने तुम्हें कुछ नहीं खिलाया, वो कहने लगी। अपने को तो जब देखो तब कुछ ना कुछ चढ़ती रहती है। यहाँ पेट नहीं भरा तो भागती है उस गोपलिया की दुकान पर। सब रोटियां खाकर माया ने रुमाल हिला हिला कर रोटियों का चूरा हथेली पर रखा और फांक गई। फिर विलंबित लय में दो प्रभावशाली डकार लेकर चरण को पुकारा, ए चरण, चल इधर, एक पल बैठ नहीं सकती क्या? जब देखो तब चौके में, अब क्या फाँक रही है वहां? चरण उसी अबाध्य मुद्रा में मुंह फुलाए खड़ी हो गई। सुन, माया दीदी खड़ी हुई कि उनका आश्चर्यजनक रूप से लंबा मर्दाना कद और गढ़न देखकर चंदन अवाक रह गई। रात के गहन अंधकार में बेहोशी की अटपटी चेतना में जो वैष्णवी उसे महाकुत्सित लगी थी, वो क्या यही थी? क्या दिन के उजाले ने उस पर सहसा जादू की डंडी फेर दी थी? शांत स्निग्ध दृष्टि, सांवला होने पर भी सलोना चेहरा, जैसे तांबे का खूब घिसा मजा लाल लाल चमकता किसी मंदिर का कलश हो। उठे कपोलों पर निरंतर चबाए जा रहे बंगला पान की नशीली रक्तिम आभा, नुकीली ठोड़ी पर तीन तीन बुंदकियों में खुदा गोदना और माथे पर उससे मेल खाती एक नीलाभ लंबोतरी बिंदी, जो प्रशस्त चमकते ललाट को समान भाग में विभक्त करती मांग को स्पर्श कर रही थी। उसी के नीचे रक्त चंदन का टीका। शरीर भरा भरा था, जो वयस के वार्धक्य से शिथिल होकर कहीं कहीं सामान्य परतों में झूलने भी लगा था, किंतु चेहरे की दीप्ति ने जैसे बढ़ती वयस की स्पष्ट पदचाप सुनकर भी अनसुनी कर दी थी। आंखों में काजल की मोटी रेखा, मोटी गठन वाले विलासी अधनों से उठता खुशबूदार जर्दे का भभका, रुद्राक्ष के बीच बीच गुथे एक रंगीन मनकों के दाने, परिपाटी से संवारा गया जटा जूट का जूड़ा और उसमें लगा धतूरे का पुष्प, सब मानो उसके विराग के रेगिस्तान में यत्न से बनाए गए नखलिस्तान थे। वो चेहरा यौवन काल में निश्चय ही किसी भी प्रणयी पुरुष को रिझा लेता होगा। चेहरे में सबसे बड़ा आकर्षण था लाल डोरीदार रसीली आंखों का। एक बार उन आंखों से आंखें चार होने पर कोई भी सहज ही आंखें फेर ही नहीं सकता था। खबरदार, चरण ने चंदन को बाद में सावधान भी कर दिया। कभी भी माया दीदी की आंखों की ओर देखकर किसी चीज के लिए हाँ मत करना, वो तो सिद्ध योगिनी है, आंखों ही के भाले से सबको छेद कर रख सकती है।
सचमुच ऐसा ही व्यक्तित्व था माया का, जैसे चौंसठ योगिनियों की मंदिरों की आत्मा ही स्वयं साकार होकर उस अरण्य से अवतरित हो गई थी। तांत्रिकों की शक्ति हो, विद्या अविद्या, ज्ञान अज्ञान, योग एवं भोग को मुट्ठी में बंद कर पल पल में अपनी यौगिक बाजीगरी से चंदन को छलने लगी। कभी उन सरल आंखों में वात्सल्य छलक उठता, कभी छलकने लगती असीम करुणा, पर दूसरे ही पल वो स्निग्ध चेहरा कठोर बन उठता। चरण की ओर वो त्रिशूल तान कर डाकिनी शाकिनी का रूप धारण कर खड़ी हो उठती। आंखों से ऐसे अग्निबाण छूटते कि लगता अभागी चरण भस्म हो जाएगी। उसी क्रोध की लपटों पर पानी उड़ेल देती थी अवधूत स्वामी की आकस्मिक उपस्थिति। जादू की छड़ी फेर कर वो उसे किशोरी बना देता तो चंदन को अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं होता। वो क्या स्वप्न देख रही होगी? कहाँ गई वो क्रोध की लपटों की विभत्स बनी झुलसी प्रौढ़ा? यही तो था योगिनी का सच्चा रूप। कभी सुर सुंदरी नायिका और कभी पार्वती मातृ स्वरूपा गौरी। यही तो है सिद्ध योगिनी की तांत्रिक विजय। नंगे अवधूत की सच्ची सहचरी, महामाया, महाविद्या, धूनी धूम्र से अवरुद्ध अवसन्न मुस्कान। न वो ज्ञान की उपासिका थी, न वेद की। संसार की माया उस योगिनी के लिए मृग मरीचिका थी। कल्प विकल्प के जाल में वो उलझती ही कब थी। आकाश गगन, सिद्ध कुल, कन्या साधना, कुंडलिनी जागरण, षट चक्र, काया साधन, सबके बाग मार कर अब वो वागंभर पर बैठ चुकी थी। किंतु जीवन का सबसे बड़ा दुख तो छाती पर शिला बनकर रात दिन उसे धरातल में धसा रहा था। गुरु थे सिद्धामृत मार्ग के अनुयायी, तृषा क्रांता सिद्ध योगिनी अमृत वारुणी के स्वर्ग कलश को दूर से ही निहार सकती थी। निकट आकर स्पर्श कर भी लेती तो स्वामी के तेज से भस्मीभूत हो जाती। ये चंदन बहुत दिनों बाद जान पाई। चरण को ताजी चिलम लाने का आदेश देकर माया दीदी दीवार का सहारा लेकर बैठ गई। वाह, खासा चेहरा पाया है तुमने, वो बोली, पर देखो बात साफ कहनी ही हमें पसंद है। ये है अघोरी गुरु का आश्रम। दस तरह के औघड़ अवधूत जुटते रहते हैं। ऐसी दहकती आंच में भला हम घी कैसे रख सकती हैं? फिर माया दीदी की अर्धोन्मीलित दृष्टि एक क्षीण रेखा में खो गई। यहाँ हम ऐसी रूपवती भैरवी को भला कैसे रख पाएंगे? इस अभागी चरण को ही दूसरे अखाड़े में भेजने का प्रबंध कर रही थी, दूसरी मुसीबत तुम आ गई। उसका स्वर अचानक एक रुष्ट झंकार से झंकृत हो उठा। पल भर चुप रहकर वो फिर से जर्दे का पीक गुलगुलाती कहने लगी, हम दोनों प्राणी दिन रात तंत्र मंत्र की सिद्धियों में मसान में भटकते हैं। मसान का उल्लेख करते ही उस कपाल कुंडला का पूरा चेहरा बदल गया। रुक्ष स्वर अत्यंत मधुर बनता कोमल गंधार को छूने लगा। चलने फिरने लगोगी तो तुम्हें अपनी गुरु बहन के अखाड़े में पहुंचा दूंगी। कहीं चिट्ठी पत्री या तार भेजकर किसी को बुलाना चाहो तो वैसा प्रबंध भी हो जाएगा।
पर वो किसे बुलाएगी, किसे? वो तो सोच रही थी इस सकरी सुरंग सी वैराग्य गुहा में एक बार उसने एक नया जन्म ले लिया था। आत्मीय स्वजनों से दूर वो एक नए जीवन का सूत्र पकड़कर वैराग्य सोपान पर कदम रखती निर्भय बढ़ती चली जाएगी। पर माया दीदी का आदेश स्पष्ट था, वो इस गुहा में प्रवेश पाकर भी स्थायी रूप से नहीं रह पाएगी। जो जननी उसकी विदा के दिन रोती कलपती पछाड़े खाती उसकी डोली के पीछे दूर तक भागती चली आई थी, वो क्या उसे अब जीवित पाकर भी छाती से लगा पाएगी? और फिर क्या माँ की ही भांति उमड़ते यौवन की वेगवती धारा को संयम के बाँध से बांधती समाज से मोर्चा ले पाएगी? क्रमशः अंधकार में डूबती उस एकांत निर्जन काल कोठरी में एक साथ तीन चार दानवों की प्रेताकृतियां उसके इर्द गिर्द घूमने लगीं। विषाक्त चुंबनों की स्मृति रेतीले बिच्छुओं के से डंक सी उसके सर्वांग की शिराओं को झंझना गईं। अपने जीवन का ये अभिशप्त परिच्छेद खोलकर वो न अपने पितृकुल की महिमा धूमिल कर सकती थी, न श्वसुर कुल की। चाहे अघोरी अखाड़ा हो या वल्लभी, अनजाने अनचाहे कंठ में पड़ गई रुद्राक्षी माला ही अब उसका मंगल सूत्र थी और गुरु के हाथ की लगी चिता भस्म की भभूत ही उसके सीमांत की सिंदूर रेखा। माया दीदी बड़ी देर तक नहीं लौटी, साथ में चरण को भी लेती गई थीं। चंदन अब इस एकांत की अभ्यस्त हो गई थी। दिवस का अवसान आसन्न प्राय था, पर अब तक दोनों नहीं लौटी थीं। अंधकार गुहा को प्रायः निकल चुका था, पर बीच बीच में निरंतर जल रही धुनी के बीच स्वयं सुलगती बुझती लुकाटी के धुएँ की एकाध कड़वी घूंट उसके कंठ तले उतर जाती और वो अजीब घुटन से भर जाती। बल्लियों से झूल रही गैरिक पोटलियों का चंदोबा लंबी झालरों की भांति हवा में मंडलाकार फहरा रहा था। खिड़की से आती महुआ की मादक सुगंध और दूर के मंदिर से उसी हवा की सुगंध के साथ तैरती आ रही घंटियों की रुनुक झुनुक में वो अपनी समग्र चिंता भूल गई। यही तो सुख है इस अनजाने वैराग्य के तहखाने में डूबने का। यहाँ कभी कोई नहीं जान पाएगा वो कौन है, वो विवाहित है या कुमारी, वो रेलगाड़ी से क्यों कूद गई, कौन सी ऐसी विपत्ति पड़ी थी उस पर। जैसा ही विचित्र परिवेश है यहाँ का, वैसे ही जिज्ञासा विहीन कौतूहल शून्य संगी साथी। चुलबुली चरण ने एक बार भी अपना धृष्ट प्रश्न फिर नहीं दोहराया। और माया दीदी, मायाविनी, अखंड सच्चिदानंद की विचित्र उपासिका, वो क्या लेश मात्र भावुकता को भी सह सकती थी? उसके लिए भावावेश का स्थान ही कहाँ था। वो कुछ भी जानना नहीं चाहती थी, शायद इसलिए कि वो स्वयं ही बिना किसी के कुछ बतलाए अपनी दिव्य घ्राण शक्ति से सब कुछ सूंघ सकती थी। यही नहीं, अपनी संधानी दृष्टि की हथकड़ियों में बांधकर यह वर्षों के फरार खूनी से भी उसका अपराध स्वीकार करा सकती थी।
अनजाने में किया गया पाप पाप नहीं है भैरवी। उसने एक बार दिवा स्वप्न में डूबी चंदन से कहा तो वह ऐसे चौंक पड़ी जैसे गर्म लोहे से दाग दी गई हो। कैसी अद्भुत दृष्टि से माया दीदी ने उसकी तस्वीर उतार कर सामने रख दी थी। तुमने क्या जानबूझकर पाप किया था जो कूद गई? मूर्ख हो तुम भैरवी। ऐसा चेहरा देखकर कोई पत्थर दिल मर्द भी तुम्हारे साथ खून माफ कर देता। फिर वो तो तुम्हारा रूप पिपासु पति था, तुम्हें हथेली पर बैठा कर रखता। खैर, अब तो गुरु ने चिता भस्मी टेक दी है, अब इस ललाट पर सिंदूर का टीका कभी नहीं लगेगा। एक लंबी सांस खींचकर माया दीदी चली गई। गला न जाने क्यों अवरुद्ध सा हो गया था। सुना कि उसकी अचेतनावस्था में ही गुरु उसके हिम शीतल ललाट पर चिता भस्म का टीका लगा गए थे। शिव मंदिर में प्रतिष्ठित रुद्राक्ष की माला उसे अपने हाथों से पहनाकर बड़ी देर तक उसे टुकुर टुकुर देखते भी रहे थे। दीक्षा के बाद क्या नाम धरा गुसाई? माया दीदी ने पूछा था। भैरवी, गुरु ने कहा, और माया दीदी का चेहरा एकदम बैंगनी पड़ गया। खूब मजा आया हमको, चरण ने ही सब उससे बताया था। क्यों? लो, पूछती हो क्यों? क्या अपना चेहरा कभी आईने में नहीं देखा? गोसाई ने तुम्हें अपने हाथ से कंठी पहनाई, नाम दिया भैरवी। फिर टुकुर टुकुर देखते रहे। इसी से माया दीदी जल बुन गई। अभी भी नहीं समझी? इस बार वो खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। नहीं तो चालीस बरस की उम्र में घर दुआर भरी पूरी गिरस्ती, तीन तीन बेटों और मालिक को छोड़कर इनके पीछे मसान घाट की धूल छानती। कभी कभी रात रात भर गुरु के पीछे मसान घाट में घूमती रहती हैं। कभी शिव मंदिर में कुंडलनी जगाकर भूखी प्यासी पत्थर की मूरत बनी ऐसे बैठी रहती हैं जैसे परान ही निकल गए हों। बीच बीच में चिलम भरकर मुझे वहीं पहुंचानी होती है। दोनों के हाथों में चिलमें थमाती हूँ तो लगता है अर्थी में बंधे दो मुर्दे ही खुलकर आमने सामने बैठ गए हों। चिलम के अंगारों सी ही लाल लाल आंखें और तमतमाता चेहरा। कैसी बदल जाती है माया दीदी, मेरी तो देही थरथरा जाती है। घर लौट कर द्वार बंद कर कांपती बैठी रहती हूँ। कभी कभी दोनों तीसरे चौथे दिन इस लोक में लौटते हैं। यहाँ इतना डरती हो तो भाग क्यों नहीं जाती? एक दिन चंदन ने उससे पूछा और वो चोट खाई सर्पणी सी ही उसकी ओर पलटी और स्थिर दृष्टि से चंदन उसे देखने लगी थी। जब तुम चलने फिरने लगोगी तब यही प्रश्न मैं एक दिन तुमसे पूछूंगी। भैरवी, देखूं तुम क्या कहती हो। और सचमुच ही महीने भर बाद जब चरण ने उससे एक दिन यही प्रश्न पूछा तो वो कोई उत्तर नहीं दे पाई। अघोरी आश्रम में आए उसे दो महीने हो गए थे। उसे दूसरे अखाड़े में भेजने की धमकी को शायद माया दीदी स्वयं ही भूल गई थीं। रात को माया दीदी उसे अपने साथ ही सुलाती थीं। चरण भी उनके पायताने सोती थी।
कभी कभी आंखें खुलती तो देखती दोनों बिस्तरे से नदारद हैं। पहले दिन तो भय के मारे उसके बोल भी नहीं फूटा था। उस अनजान खंदक खाई में छिपा कोई शत्रु ही अचानक उसे दबोच बैठा तो वो कर ही क्या लेगी। एक बार सौभाग्य कल्पतरु विद्युत वनी के आकस्मिक वज्रपात में जड़ तक झुलस कर ठूंठ मात्र रह गया था। इसी से अब सामान्य मेघखंडों के बीच चमकती बिजली की तड़प भी उसे थर-थर कपा देती। कहाँ गई होंगी दोनों? कहीं जानबूझकर ही तो उसे नहीं छोड़ गईं? क्या पता उस नंगे अवधूत से ही कोई साठगांठ हो। तुम्हें एक टक देख रहे थे गोसाई। चरण ने कहा तो वो लज्जा से लाल पड़ गई थी। छी छी, उन्होंने उसे अपने हाथों से रुद्राक्ष की कंठी पहनाई थी। केवल नौ हाथ की भगवा धोती में लिपटी उसकी आरक्षित देह और उस पर पर पुरुष का स्पर्श अकेले में। ये सब सोचकर उसका मन न जाने कैसा कैसा हो जाता। कभी कभी सारी रात ही आशंका में कट जाती। दिन निकलने से कुछ पहले दोनों लौटती। चरण आकर चुपचाप अपनी खटिया पर लेट जाती, पर माया दीदी बड़ी देर तक खटिया पर बैठी एकटक न जाने खुली खिड़की से किसे देखती रहती। उनका चेहरा एकदम किसी कुशल बहुरूपिये के चेहरे सा रंग बदलने लगता। धूप में तपे ताम्रपात्र सा दमकता चेहरा, कपाल पर चढ़ी आंखें, ऊंची जटा पर लगा धतूरे का पुष्प और क्षितिज में खोई हुई परलोक की दृष्टि। की है माया दी आनबी को? चरण उनसे बंगला में ही बोलती। वैसे भी माया दीदी की हिंदी में बंगला का ही पुट रहता। बिहार के छपरा जिले की लड़की थी, पर पहले गुरु का अखाड़ा था जिला बर्धमान में। वीरभूमि के मीठे लहजे में ही कभी कभी चंदन को पुकारती थी, लतून भैरवी मतलब नूतन भैरवी कहकर। हम्म माया दीदी के प्रश्न का हुंकारा ऐसी भयावह हुमक से गुहा में गूंजता कि कोने में लेटी चंदन की छाती से लेकर पेट तक भय से असंख्य डमरू डम डम कर बजने लगते। पगला गई है क्या? ऐसी आंखें क्या साधारण मानवी की होती हैं? और उस दिन फिर चंदन की पांचों उंगलियां घी में रहती। दिन भर एक के बाद एक कई चिलमों पर दम लगाती माया दी इस लोक से बहुत ऊपर उठती सीधे ब्रह्मांड में पहुंच जाती। उस दिन भी यही हुआ। रात भर की साधना माया दी की लाल लाल आंखों में उतर आई थी। जूड़ा शिथिल होकर चौड़े कंधों पर झूल रहा था। गुरु की धुनी निरंतर धधक रही थी, किंतु गुरु थे ही कहाँ। पिछले तीन दिनों से वो अपने लाडले को दुलारने भी नहीं आए थे। चरण लाख जबान चलाने पर भी माया दीदी की स्वाभाविक अवस्था रहने पर एक गस्सा रोटी का भी बिना पूछे नहीं निकलती थी, लेकिन उन्हें इस ध्यानावस्था में देखकर वो ठाठ से सिल पर लहसुन की चटनी पीस रोटियों के थक्के का थक्का साफ कर गई। चंदन के लिए भी चटपटी चटनी से सजाकर रोटियों का एक थक्का ले आई।
मायादी बाल सुलभ हँसी से दीप्त अपनी उज्जवल दृष्टि पीपल के पेड़ पर टिकाए चुपचाप बैठी थी। चरण उनकी इसी ध्यानावस्था का मनमाना लाभ उठा रही थी। उनके ही सामने उसने पहले उनके लक्ष्मी विलास सुगंधित केश तेल से छपाक छपाक अपने रूखे बालों को रससिक्त किया। फिर उनकी गेरुआ पोटली से छालियों और सुगंधित तांबूल मुख रंजन मसाले की गहरी चुटकी भरकर निकाली। चांदी की काजल की डिबिया से काजल निकाल अपनी बड़ी बड़ी आंखों को आंजा। काले ललाट की महिमा को एक बड़ी सी काजल की बिंदी लगाकर और भी गहन बना हंसती हंसती चंदन के पास आकर बैठ गई। ऐसा क्यों कर रही हो चरण? मायादी सब देख जो रही हैं। तो क्या हुआ? तुम क्या समझती हो वो इस लोक में हैं? संध्या छः सात बजे तक ऐसी ही रहेंगी। बड़ा मज़ा है, चलो क्यों ना आज तुम्हें मंदिर दिखा लाऊं। मायादी आज घर का पहरा देंगी, है ना मायादी? और वो दृष्टा सचमुच ही उनके सम्मुख घुटने टेक कर पूछने लगी थी। उत्तर में मायादी का सांवला चेहरा अनुपम हंसी से उद्भासित हो उठा। द्वार बंद कर वो उसे बाहर खींच ले गई। कितनी मोड़ मरोड़ वाली पतली पगडंडियों के गड़बड़ जाले के भूल भुलैया की सी परतों के बीच चरण उसे मजबूत डोरी से बांधकर खींचने लगी। आमलकी के गहन वन, हरीतकी की हरितिमा, कहीं कहीं अरण्यपाल से खड़े नारियल के रौबदार वृक्ष और कहीं वेणुवनों के झुरपुट से बहती खोखले बांस के रंध्र को भेदती वंशी की सी मीठी मुखरा बयार। गहन अरण्य का जो थान चंदन की विस्फारित मुग्ध दृष्टि के सम्मुख स्वयं खुलता चला जा रहा था, उसे छापने, रंगने और संवारने में प्रकृति ने क्या कुछ कम परिश्रम किया था। जवा पुष्पों के रक्तिम वैभव से लदे फदे ठिगने कतारबद्ध पेड़ों की पंक्ति शेष होते ही स्वयं प्रकृति के दक्ष हाथों से सजे मालती लता के कई गुलदस्ते एक टूटी सी मजार के सम्मुख एक साथ बिखर गए थे। मजार पर जलती हुई लोबान का सुगंधित धुआं उस अरण्य के ओर छोर सुवासित कर रहा था। बड़े भक्ति भाव से चरण ने आंचल से मजार पर बिखरे सूखे पत्ते झाड़े, फिर दोनों घुटने टेक कर प्रणाम करती उठ गई। चांद बाबा की मजार है ये। हर शुक्रवार को दूर दूर से लोग आकर यहाँ मन्नत के डोरे बांध जाते हैं। कहते हैं यहाँ की बंधी डोरी कभी झूठी नहीं होती। सचमुच ही मजार के जालीदार पायों पर असंख्य रंग उड़ी नई पुरानी डोरियां बंधी थीं। वो पीली जरीदार डोरी देख रही हो ना, वो हमारी माया दी की है। चरण कहने लगी। एक दिन मैं छिप छिप कर देख रही थी, वो खूब लोट लोट कर रोती रही थी यहाँ। मैं जानती हूँ क्या मांग रही थी लोट लोट कर। वो दुष्टता से मुस्कुराने लगी। डोरी बांधने से क्या होता है, गोसाई तो कभी आंख उठाकर नहीं देख सकते। वो दूसरी लाल डोरी हमने जो बांध दी है।
मजार के पास खड़ी चंदन के नाक मुंह में लोबान का तेज खुशबूदार धुआं मेहराबों से छनकर घुसा, उसका माथा घूम गया। क्या सचमुच ही उस निर्विकार अवधूत के प्रेम में विह्वला इन दो सौतों के बीच उसे अपना जीवन गुजारना होगा? चलो, अभी तो मंदिर बहुत दूर है, पता नहीं गोपाल खैपा अर्थात पगला भी कहीं हाट बाजार न गया हो, तब तो चाय का एक प्याला भी नहीं जुटेगा। क्यों? चंदन को भी बड़ी जोर से प्यास लगाई थी। वैसे भी वो तुलसीदास की सात्विक चाय पीकर ऊबने लगी थी। वो क्या मंदिर का पुजारी है? उसने फिर पूछा। नहीं जी, हंसकर चरण ने चाल तेज कर दी कि चंदन हाँफती हाँफती उसके पीछे भागने लगी। उस मंदिर का कोई पुजारी उजारी नहीं है, वो तो शमशान का चांडाल है। वहीं पर चाय पानी की छोटी सी दुकान भी करता है, खासी बिक्री हो जाती है। पर मूरख धेले पैसे का हिसाब रखना नहीं जानता, और कोई होता तो हजारों की माया जुटा ली होती। मैंने तो कई बार कहा, अरे मिठाई विठाई केक बिस्कुट भी रख लिया करना दुकान पर, ना हो तो खूब प्याज मिर्च डालकर पकौड़ियाँ ही एक थाल सजा लिया कर। मुर्दा फूक फाँक कर थके मांदे हारे जुआरी दो घड़ी चटपटी चीज़ें खाकर सुस्ता ही लेंगे। पर अभागे के दिमाग में तो निरा गोबर भरा है। बोला, सूतक में भला कोई प्याज खाएगा? कैसी बात कर रही है तू? अब कौन समझाए उसे। अरे इसी मसान में सगे छोटे भाई को फूंक कर पीपल तले बैठे एक बड़े भाई को बोतल खोलते भी देख चुकी हूँ। हंसी मजाक सब कुछ चलता है यहाँ। चिता पर चढ़ने वाले की हड्डियों के अंगार बनने से पहले ही एक बार पास में खड़े उसके पति से किसी को ये कहते भी सुन चुकी हूँ, क्यों इतना दुख ले रहे हो भाई, तुम्हारी अभी उम्र ही क्या है? मेरी एक विवाह योग्य भांजी है, देखने में साक्षात लक्ष्मी। जी में आया ससुरे भांजी के मामा को उसी जलती चिता में धकेल दूँ। अरे अभागी को पूरी तरह जलने तो दे हरामी। कौन कहता है मसान में बैराग उपजता है? तुम क्या अक्सर यहाँ आती रहती हो? अवाक होकर चंदन ने पूछा तो वो हंसने लगी। हाँ जी हाँ, मैं ही नहीं, अब तुम भी यहाँ अक्सर आया करोगी। जब गोसाई यहाँ साधना के लिए आते हैं कई बार चिलम पहुँचानी होती है, फिर मायादी बार बार कह देती हैं, देख चरण वहीं बनी रहना, किशोरी साधिका है, गुरु की साधना का फूल, तू वहीं बनी रहेगी तो साधना पूर्ण होगी गुरु की। गुरु तो बैठे रहते हैं जैसे पत्थर की मूरत, उन्हें चिलम थमाकर इसी पीपल की ओट से ये नाटक देखती हूँ। कभी कभी खैपा देख लेता है तो यहीं चाय पहुँचाता है। दिमाग का कोठा तो खाली है भागे का, पर दिल का पूरा सिकंदर है। एक शीशी में इलायची, दालचीनी, सौंठ, न जाने क्या क्या कूट कर रखता है। कहता है स्पेशल चाय बनाता हूँ तेरे लिए। वैसे है हरामी एक नंबर का मजाकिया। होटल का नाम धरा है शमशान विहार।
थक कर चंदन बुरी तरह हाँफने लगी थी। बस इतने में थक गई। चरण ने आंचल से एक बड़ा सा पत्थर पोंछ कर उसे बिठा दिया और स्वयं फिर उसके पैरों के पास बैठ गई। मैं तो कभी उसे ग्राहकों के सामने खूब चढ़ा देती हूँ। चाय एकदम ठंडी है रे खैपा, लगता है आज किसी बुझी चिता के अंगारों पर ही केटली धर के उबाल लाया है। झट हंसकर दूसरा प्याला बना लाता है। मजाल जो कभी मेरी बातों का बुरा माने। अकेले माया दी को फूटी आंखों नहीं देख सकता। कहता है जिस दिन तेरी माया दीदी चिता पर चढ़ने आएगी उस दिन सब ग्राहकों को एकदम फ्री स्पेशल चाय पिलाऊंगा। लो ये आ गई उसकी दुकान। चलो अच्छा हुआ खुली ही मिल गई। ओए खैपा कोथाए गैली रे, अर्थात अरे पगले कहाँ गया रे। दुकान के पास ही लगे नारियल के सतर वृक्ष की डालियां हिली और सांप सा सुरसुराता नारियल की सी कठोर देह का खैपा हंसता हुआ उनके सम्मुख खड़ा हो गया। पहले उसने चरण को देखा, फिर चंदन को। धीरे धीरे महाकुत्सित चेचक के दागों से भरे चेहरे पर आश्चर्य, आनंद और जिज्ञासा की असंख्य झुर्रियां उभर आईं। चंदन सिहर उठी। सामने फैला मरघट का सपाट मैदान, क्षीण से क्षीणतर होती नदी की मरियल धारा और फटे टाट के चंदोबे के नीचे खड़ा मसान का वो विकराल चांडाल। वाह वाह, आज तो एकदम बढ़िया दुशाला पा गया है रे। किस भागवंती ने चिता चढ़कर ये चूनर थमा दी तुझे? मुझे दे देना रे, वट तला के मेले में उस छिनाल से छिपाकर ओढ़ लूँगी तो नई दुल्हन सी लगूंगी। देख तो लग रही हूँ ना नई दुल्हन। सचमुच ही चिता पर सद्य दग्ध देह से विलग की गई चूनर ओढ़ वो दुकान में लगे टूटे दर्पण के सम्मुख खड़ी हो गई और झुक झुक कर अपना चेहरा देखने लगी। अरे क्या करती है? गोपाल ने घबरा कर उसे अपनी ओट में छिपा लिया। देखती नहीं, अभी तो इसे पहनने वाली की आधी देह भी नहीं फूकी। वे लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे? पर वो धृष्टा दुस्साहसी किशोरी चूनर को मफलर सा लपेटती लोहे की टूटी कुर्सी पर बैठ गई। अरे देखने दे, अभी उनके लौटने में देर है। फिर सबकी पीठ है हमारी ओर, चेहरे नहीं। हाय हाय, एकदम गोरी उजली है ये तो, किसके घर की मिट्टी है रे? पैर तो देखो भैरवी। चंदन ने अपने जीवन में पहली बार जलती चिता की ओर अनभ्यस्त भयचकित दृष्टि फेरी। दो सफ़ेद आलता लगे पैर छोटी सी चिता का घेरा तोड़ फोड़ कर ऐसे बाहर लटक आए थे जैसे गौर चरण युगल की स्वामिनी अभी अभी लपटों की झुलस से व्याकुल होकर चिता से नीचे कूद पड़ेगी। नंद बाबू की बिटिया है, गोपाल कहने लगा। अभी पिछले फागुन ही में तो विवाह हुआ था, याद नहीं है तुझे? इसी की शादी के तो संदेश खिलाए थे। जापे के लिए मायके आई थी, तीन दिन छटपटा कर आज सुबह मर गई। चरण ने हड़बड़ा कर चूनर उतार कर दूर पटक दी। जिसके ब्याह के संदेश का मीठा स्वाद अभी भी जिह्वा पर था, उसी के महाप्रस्थान की राही चुनर लेकर भला हास परिहास कैसे कर गई वो।
चंदन काठ बनी चुपचाप खड़ी रह गई। जलती चिता से आंखें फेर ही नहीं पाई। अग्नि की लपटें गौर चरण युगल को लीलने बढ़ीं और उसने दोनों हाथों में मुंह छिपा लिया। कभी अपनी माँ से सुना एक ऐसा ही प्रसंग उसे स्मरण हो आया। पहाड़ के उप्रेती कुल के नाम की महिमा की दंतकथा। न जाने कब किस बालिका वधू की अजन्मा संतान ऐसे ही उसके प्राण ले बैठी थी। पेट चीर कर शमशान में शिशु निकला था जीवित, उसी का नाम पड़ा उप्रेती। पता नहीं घटना में सत्य का अंश भी था या कोरी कपोल कल्पना, किंतु क्या इस गोरे गोरे सफ़ेद पैरों की स्वामिनी को भी अजन्मा गर्भस्थ शिशु को देखने की ललक लिए ही चिता पर चढ़ना पड़ा। चिता को घेर कर खड़े आत्मीय स्वजन कुछ पीछे खिसक आए थे। क्या तो उसका पिता जिसने एक साल पहले अग्नि को साक्षी कर प्राणाधिका कन्या का कन्यादान किया था, आज फिर उसी विश्वासघाती अग्नि को साक्षी कर एक बार फिर कन्यादान करने इसी भीड़ में सिर झुकाए विवश खड़ा है। एक हैपा चरण के तीखे स्वर को सुनकर चंदन चौंकी तो देखा काले भूत सा खैपा एकटक उसी को देख रहा है। चरण की पुकार सुन वो अप्रतिम होकर केटली के नीचे की आग उकसाने लगा। कैसे देख रहा है मरा तुम्हें? लगता है नई सुंदरी भैरवी को देखकर पुरानी की माया को भूल रहा है। क्यों है ना रे? अच्छा सुन, हम मंदिर होकर लौटेंगी तब तक बढ़िया पेशल दो चाय बनाकर तैयार रखना, और अगर तेरी बिरादरी विदा नहीं हुई, भगवान ना करे कोई दूसरी बारात ना जुटी तो पिछवाड़े हमारी चाय भिजवा देना। वो चंदन को खींचकर एक ढालू सी पगडंडी में उतर गई। कैसा आश्चर्य था कि वही चंदन जो कभी सड़क पर निकलती अर्थी की रामनामी सुनकर माँ से चिपट जाती थी, रात भर भय से थरथराती रहती थी, आज महाशमशान के बीचों बीच जा रही सड़क पर निशंक चली जा रही थी। कहीं पर बुझी चिताओं के घेरे से उसकी भगवा धोती छू जाती, कभी बुझ रही चिता का दुर्गंधमय धुआं हवा के किसी झोंके के साथ नाक मुंह में घुस जाता। ऐसी दुर्गंध जो कभी उसकी पड़ोसन के भोटिया चौके से आकर उसकी माँ के सात्विकी नथुनों को क्रोध से फड़का देती थी। आग लगे इस अघोर लाम्याणी को, लगता है आज फिर भेड़ भून रही है, दामाद आ गया होगा। अम्मा कहती और खिड़की पटापट मूंदती उबकाइयाँ लेने लगती। प्रतिवेशनी तिब्बती मौसी की चार बेटियां थीं और चारों दामाद भेड़ों पर बसाते ऊन की लच्छियाँ बदबूदार मोटे थुम्मे लाद कर व्यापार को निकलते और सास के यहाँ अक्सर पड़ाव करते रहते। उन्हीं जमाता प्रवर के स्वागत में पांगती मौसी पशम सहित भेड़ भून कर पूरा मोहल्ला बसा देती। पर आज चंदन को वही परिचित दुर्गंध मायके की सुध दिला गई। वो पल भर को ठिठक कर खड़ी हो गई और चरण ने फिर झकझोर दिया, ए जी चलो जल्दी, वो रहा मंदिर। शमशान की क्षीण नदी की धारा अचानक ही युवती बन गई। किसी किशोरी की देह की भांति यहाँ मंदिर के पास आकर सहसा गदरा गई थी।
साड़ी घुटनों तक समेट लो और मेरा हाथ कसकर पकड़ लो, समझी? पत्थरों पर पांव मत रखना, एकदम चिकने हैं, फिसलोगी तो फिर महीना भर खाट पर पड़ी रहोगी। मंदिर तक ही नदी की लक्ष्मण रेखा सी खिंच गई थी और पानी भी तो गहरा था। शीतल जल की दुस्साहसी लहरें उसे क्रमशः नीचे की ओर खींचने लगी और वो घबराकर अपना संतुलन खो बैठी। लपक कर उसे किसी ने थाम लिया। मुड़कर देखा तो भय से आंखें मूंद ली। आजान बाहुद्वय ने उसे थाम कर सीधी खड़ी कर दिया और इससे पूर्व कि वो दोनों तटस्थ होती, उसे संभालने वाला एक ऊंची छलांग से वन शावक सा झरबेरी की कंटकाकीर्ण झाड़ी की बाढ़ को लांघ चुका था। किसी को कुछ न समझने वाली चरण भी पल भर को हक्की बक्की सी रह गई। फिर हंसकर चंदन को गहरे पानी के बीच खींच ले गई। डर क्यों गई? इनका तो यही हाल रहा है, ना जाने कब कहाँ से सर सांप की तरह रेंगते चले आए। ठीक ही तो कहते हैं कि सांप और सन्यासी का घर क्या एक जगह होता है। लगता है हमारे पीछे पीछे चले आ रहे थे। मखमली पंजे हैं इनके, एक दिन ऐसे ही मुझे चौंका दिया था। चंदन अभी भी उन दो लंबी बाहों के स्पर्श को नहीं भुला पा रही थी। कैसी उत्तप्त बाहें थी दोनों, जैसे धूनी में तपाए चिमटे की दो फालें हों। क्या ज्वार में ही बाहर निकल पड़ा होगा वो अवधूत। चरण ने जैसे उसके मन की भाषा पढ़ ली। बड़ी बड़ी आंखों वाली इस चपल किशोरी को भी क्या स्वामी की सिद्धि का वरदान मिल गया था? क्यों जी भैरवी, क्या सोच रही हो? हाथ खूब गरम गरम लगे होंगे ना गोसाई के? अरे पहले दिन चिलम थमाने में कोहनी छू गई तो फपोला ही पड़ गया समझो। बाप रे बाप, बाहें थी कि चूल्हे में लगी लकड़ी का अंगारा, चाहो तो रोटी सेक लो। फिर वो एक दीर्घ श्वास खींचकर एक स्वगत भाषण में डूब सी गई, जैसे वो अकेली ही चली जा रही हो। वो क्या हमारी तुम्हारी तरह साधारण मानुस हैं? एक धुनी बाहर जलती है तो एक उनके भीतर। वैसी ही तप उठती हैं कभी कभी माया दीदी। एक दिन चिलम पहुंचाने वटतला गई तो दोनों आमने सामने तने बैठे थे, जैसे नाग नागिन का जोड़ा। मैंने सुना स्वामी उनसे कह रहे थे, शिव जिसे शक्ति कहकर पुकारते हैं, सांख्य परा प्रकृति, सूर्य पूजक महारजनी, बौद्ध तारा, जैनी श्री, ब्रह्मज्ञानी, स्वधा, वैदिक गायत्री और अज्ञानियों की मोहिनी, वही हो तुम महामाया महाविद्या। उधर माया दी की उस दिन क्या अपूर्व रूप छटा थी। काले छिटके केश, कपाल में चढ़ी आंख, ललितासन में बैठी देवी की मूर्ति सी ही जगमगा रही थी। कहने लगी, तुम ही मेरे शिव हो गोसाई और मैं तुम्हारी शिव शक्ति। चंदन उस जंगली सी दिखने वाली चरण के पांडित्यपूर्ण प्रलाप को सुनकर उसे देखने लगी।
क्या ये अपढ़ लड़की अघोरी अखाड़े में झाड़ बुहार चिलम सजाते ही यह सब सीख गई थी? गहरे जल में डूबती निकालती उसकी काली चमकती सुडौल टांगें, नील कमल और चौड़े चौड़े पत्तों के पाड़ की हावड़ा हाट की सस्ती मोटी धोती, जिसका पलास फूल में रंगा रंग कहीं गहरा और कहीं चितकबरा बातिक सा बनकर उभर आया था, और बंधनहीन वक्ष स्थल पर बड़ी उदासीनता से फहरा रहा आंचल, प्रकृति की वनस्थली में स्वेच्छा से विचरण करती ये चंचल तितली। और ऐसी बातें क्या नित्य सुन सुन कर ही रट गई होंगी? यही है मंदिर, पैर धोकर मेरे पीछे पीछे चली आओ, बिना हाथ पकड़े नहीं आ पाओगी। लोहे की मोटी जंजीर में लटका एक विराट घंटा हिलाती चरण सीढ़ियों पर चंदन के लिए धमक कर रुक गई। घंटे की वज्र हुंकार किसी गिरजे के घंटे की भीम गर्जना सी ही पेड़ों से टकरा कर लौट आई। प्राचीन देवालय के प्रवेश द्वार से भीतर जाते हुए चंदन को अपनी लंबी देह धनुष की प्रत्यंचा के समान दोहरी करनी पड़ी। दो कदम रखते ही भयावह सूची भेद अंधकार में सहसा उसकी पथ प्रदर्शिका खो गई। कहा था ना मैंने कि हाथ पकड़े रहो। चरण का स्वर एक दबी हंसी में खो गया। फिर वो उसके निकट आकर चमगादड़ सी फड़फड़ाने लगी। लो पकड़ो मेरा हाथ और मेरे पीछे पीछे चली आओ। बर्फ की सिल्ली सी ठंडी जमीन पर सहमे कदम रखती वो चरण के हाथ की लकड़ी पकड़े किसी अंधी भिक्षुणी सी ही चली जा रही थी। आधे गज के अंधकार की दूरी पार करते एक नन्हे घृत दीप के आले पर जल रहे ज्योतिपुंज ने देवालय के एक छोटे से कक्ष को आश्चर्यजनक दीप्ति प्रदान कर रखी थी। जय शिव जय गुरु कहती चरण जीर्ण चंदोवे से लटके चांदी के छत्र को हिला हिला कर बजाने लगी। चंदन एक बार फिर हतबुद्धि सी खड़ी रह गई। ना वो हाथ ही जोड़ पाई, ना पलकें ही झपका सकी। कैसा जाना पहचाना देवस्थल लग रहा था वो, फिर भी वो आज पहली बार यहाँ आई थी। तब क्या किसी पूर्व जन्म की स्मृति उसे ऐसे विह्वल किए जा रही थी? नहीं नहीं, वो ऐसे ही अंधकार में डूबकर दर्शन मात्र से ही उज्ज्वलता के तीखे प्रकाश से उभरते एक अन्य शिव मंदिर की स्मृति स्पष्ट हो उठी थी। क्या शिव के सभी प्राचीन मंदिर जानबूझकर ही ऐसे घनांधकार में प्रतिष्ठित किए जाते होंगे? उसकी सन्निपात सी मरणासन्न अवस्था में माँ की मानी गई मनौती पूर्ण करने एक बार जागेश्वर के शिव मंदिर गई थी। ऐसा ही भयावह अंधकार, शमशान की निकटता, हिमशीलता, देवालय की धरा पर पड़ते सहमे कदम और शिवलिंग को आलोकित कर रहे ऐसे ही घृत दीप की ज्योति को थामे पीतल के पानस में गढ़ी चंद वंश के राजाओं के शिल्प को अमर करती दिव्य मूर्ति। माँ का मीठा स्वर जैसे उसके कानों में गूंजने लगा। तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम मनोभूति कोटि प्रभा श्री शरीरम स्फुरमुन मौलि कल्लोलिनी चारुगंगा लसत भाल बालेंदु कंठे भुजंगा।
माँ की ये प्रिय शिव स्तुति कौन गाने लगा था यहाँ? वो चौंक कर इधर उधर देखने लगी। तभी देखा चरण चांदी का छत्र हिलाती झूम झूम कर गा रही थी। मृगाधीश चरमाम बरम मुंडमालम। बारहवीं शताब्दी के बने उस मंदिर की स्थापत्य कला में पाल वंशीय राजाओं की सुरुचि की छाप थी। मूर्तियों के सुघड़ आकार, जीवंत हाव भाव, लास्य कटाक्ष, वस्त्रों की सुस्पष्ट भांज, सबके निर्माण में बंगाल के मूर्तिकारों ने जैसे छेनी तोड़कर रख दी थी। काले राजमहल पर खुदी पार्वती की वो मूर्ति वास्तव में दर्शनीय थी। प्रसारित दक्षिण करतल पर स्थित था भव्य शिवलिंग। एक ओर सिंह वाहन को दुलारते मुस्कुरा रहे थे नन्हे कार्तिकेय और दूसरी ओर मूषकारूढ़ गजानन अपने गजदंत से माँ का आंचल पकड़े ठुमक रहे थे। चारों ओर बंगाल के शिल्पियों के प्रिय गदली वन की झूमती चौकोर पत्तियाँ पार्वती के माथे के ऊपर चंवर सा डुला रही थीं। ये धूनी यहाँ निरंतर जलती रहती है। हमारे गोसाई के गुरु की धूनी है ये। तभी तो रोज इसे जलाने आती हूँ। चलो तुम्हें उनकी साधना की कोठरी दिखा लाऊं। चक्करदार सीढ़ियों का एक गुच्छा का गुच्छा पार कर चरण उसे इमामबाड़े के से एक जालीदार झरोके में ले गई। जालीदार मेहराब से नीचे बह रही नदी की धारा दिख रही थी। बांस के बन से आती साए साए करती हवा से पहाड़ के सरल स्कंद स्पर्शी वातास का कैसा अद्भुत साम्य था। एक खूंटी पर रुद्राक्ष की कंठी झूल रही थी, दूसरी खूंटी पर लटका था एक रिक्त काला कमंडलू। वो देखो गोपलिया की दुकान, ऐसे दिख रही है जैसे छूते ही हाथ में आ जाएगी। वैसे होगी कोई एक मील। हाय राम, वहाँ तो तीन तीन चिताएं जल रही हैं जी। आज क्या बशीर हाट का पूरा गांव ही मुआ जलने के लिए जुट गया है? लगता है आज लौटते वक्त भी वहाँ चाय नहीं मिलेगी। पास ही धरी शीशी से चरण ने तेल निकाला, रुई की बत्ती बनाकर यत्न से जलाई, फिर दोनों हाथ जोड़कर खूंटी पर टंगी रुद्राक्ष की माला के सामने खड़ी हो गई। जालीदार मेहराब के भीतर जल रहा प्रदीप नन्ही जालियों के असंख्य छिद्रों से प्रकाश की किरणें छोड़ने लगा। गरबा नृत्य करती गुर्जर कन्याओं के ज्योतिर्पुंज वाली जालीदार हांडियों की याद ताज़ा करने वाले इस आलोकित झरोखे में विधाता की गढ़ी हुई दो अप्रतिम प्रतिमाएं दमक रही थीं। एक दुबली पतली, लंबी, गौरवर्णा और दूसरी काली चमकती पुष्ट, भरे भरे हाथ पैरों की नंगी नेपाली खुखरी सा नाचती, पल पल में प्रकृति के बदलते रूप के साथ अपनी रूप छटा बदलती वन कन्या। चलो, वो रुद्राक्ष के एक दाने को अपने कृष्ण ललाट से छुआ कर चंदन की ओर मुड़ गई। धूनी में एक लकड़ी लगा आऊँ, फिर लौट चलेंगे। चरण उसे एक बार फिर दीर्घ परिक्रमा कराती एक दूसरी ही कोठरी में ले गई, जहाँ लकड़ियों का एक विराट स्तूप खड़ा था। उनमें से चरण ने एक मोटी सी लकड़ी खींचकर निकाली। चंदन के मन में उठती जिज्ञासा को उसने फिर अपनी अलौकिक घ्राण शक्ति से सूंघ लिया।
क्यों जी, यही सोच रही हो ना कि कौन इस बीहड़ जंगल में वो लकड़ियाँ पटक गया? शिवरात्रि को यहाँ बड़ा भारी मेला लगता है। हिंदू मुसलमान सब हैं इस भोले के भक्त। सुंदरवन के जंगलों में तुमने सुना है, आज भी मजदूर हमारे गोसाई के गुरु के ही नाम का जोर जोर से जप करते जाते हैं। शेर भी दुम दबाकर भाग जाता है उस वन फकीर के नाम से। यहाँ चढ़ावे में चढ़ती हैं धूनी की लकड़ी और धतूरे का फूल, बस यही दो चीज़ें मांगते हैं हमारे भोलानाथ। एक बार तो कलकत्ते के एक सेठ ने दस गाड़ी लकड़ी एक साथ डलवा दी थी। मोटी लकड़ी को धूनी में लगाकर चरण ने हाथ पोंछे, फिर वो आंचल की गांठ खोलने लगी। थोड़ी देर सुस्ता कर अब चल देंगे। पहले तो मैं दिन डूबे पर लौटती थी, लगाई एकदम और बस फिर नींद ही नींद। सब सरंजाम लाई हूँ साथ में, ऐसी बात नहीं है। उसने अपने आंचल में बंधी नन्ही सी चिलम निकाली और मूर्ति के पीछे हाथ डालकर एक पुड़िया निकाल चिलम में उड़ेल कर हंसने लगी। नित्य भोले की प्रसादी का एक दम यहाँ लगाती हूँ, दूसरा घर पर। यहाँ का दम रास्ते के भूत प्रेतनियों के डर को भगाता है और घर पर लगाया गया दम वहाँ की चुड़ैल को बेदम कर देता है। पर इधर जब से शक्ति मंडल को बाघ खींच ले गया तब से जल्दी घर भागना होता है। भरी चिलम को धूनी के अंगारों से दहका कर उसने जय शिव गुरु की हुंकार भरकर शिवलिंग को छुआया, फिर अपने माथे पर, फिर दोनों हाथों की मुट्ठी में चिलम साध कर वो एकदम कश खींच खांसती खांसती दोहरी हो गई। देवालय की घृत ज्योति की शिखा क्रमशः मंदी पड़ती जा रही थी। चरण को मानो हिरिया का दौरा पड़ गया। जय बम जय बम बम लहरी बम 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 लहरी कहती हुई वो झूमती गाती हंसती जा रही थी। एक कंठ से निकली विकृत बम लहरी सहसा देवालय की विचित्र ढंग से बनी दीवारों से टकरा कर शत कंठों में गूंजने लगी। अब चंदन क्या करे? चितों के धुओं में डूबे रास्ते, नरमांस लोभी भूखे और चालाक बाघ से मुठभेड़ की आशंका, अनजाने सर्पिल पथ की सुदीर्घ परिक्रमा, चांडाल की हिंस्र तीव्र अंतर्भेदी दृष्टि की स्मृति। इधर अंधकार में कंठ तक डूब गए अनजान देवालय में गांजे चरस के नशे के साथ अनजाने आकाशों में विचरण करती प्रगल्भा सहचरी। कहीं भस्म पुती दो तप्त लंबी बाहों के घेरे ने यहीं बांध लिया तो। दिया बुझने से पहले चंदन ने चिलम छीनने को दोनों हाथ बढ़ा दिए। क्या कर रही हो चरण, अब तुम नहीं पियोगी, चलो घर, मुझे डर लग रहा है। उसका गला इतना ही कहकर स्वयं अवरुद्ध हो गया। चिलम छीनने को प्रसारित बाहें शून्य में लटक कर रह गईं। मंदिर की टूटी दीवार में खुदी शिव की भव्य मूर्ति में बनी दो दपदपाती मत्त आंखों ने जैसे दो तीखे भालों से उसे पीछे हटा दिया हो। ये मूर्ति कहाँ से आ गई? क्या ये तांत्रिक मंदिर भी उसे छलने लगा था, या अनचाहे ही नथनों में घुस गया चरण की जादुई चिलम का धुआं ही उसे ये सपने दिखाने लगा था?
खाली गांजा ही थोड़ी है इसमें, चरण ने तभी ठटाकर कहा, इसमें कुछ और भी रहता है, कुकुर मुत्ते का विष। क्या समझी? एकदम लो और बन जाओ रानी पटरानी। सोने के पेड़ों में लटकते हीरे के फल तोड़कर खाओ। वाह वाह, तभी गोपलिया कहता है ना, जिसने न सूंघी गांजे की कली, उस लड़के से लड़की भली। कैसी विलक्षण मूर्ति थी, बाप रे बाप। सिंहारूढ़ा पार्वती और मकरारूढ़ा गंगा। एक और पत्थर की खुदाई में खुदा नागलोक, आधा शरीर मनुष्यों का, आधा नाग का। हाथ जोड़े लंबी कतार में चले आ रहे शिव के गण। कदम ऐसे उठ रहे थे जैसे अभी पदचाप के मंदिर को गुंजा देंगे। खट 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 खट। सिर के ऊपर स्वर्गलोक, विभिन्न वाहनों पर आरूढ़ विभिन्न देवता, उनके बीच दस भुजाएं नचाते हुए शिव की रौद्र मूर्ति और उस मूर्ति के कंठ में पड़ा सर्प का यज्ञोपवीत। देख कर ही चंदन दो कदम पीछे हट गई थी। ये तो उसी अवधूत का दुलारा सर्प लग रहा था। दिया बुझ गया था। अंधेरे में चमकती चरण की लाल लाल आंखें और दहकती चिलम के लाल अंगारे, उन्हें ही देख पा रही थी चंदन। जय गुरु जय गुरु, लो एकदम तुम भी लगाओ फिर चल देंगे। चरण ने न्योता दिया, पर चंदन मूर्तिवत खड़ी रही। खबरदार ना ही मत करना, शिव की प्रसादी है, देखो ऐसे सांस खींचना। उसने नथुने भींच कर एक लंबी सांस खींची। इस प्रदर्शन के बाद उसने चंदन का हाथ पकड़ा और बड़े प्यार से उसे अपने पास बिठा लिया। अपनी मुट्ठी में बंधी चिलम उसने चंदन के थरथराते होंठों से लगा दी। लो लो लगाओ दम, बहरी हो गई हो क्या, देखती नहीं अबेर हो रही है। चंदन ने चिरौरी की। वो धुआं स्वयं ही चंदन के नथनों में घुस गया था। चरण की अपलक घूरती लाल अंगारों सी दहकती उन आंखों में कुछ ऐसा जादू डाला कि वो खुद ही एकदम लगा बैठी। खांसी के विकट दौरों के साथ ही फिर उसे कोई उंगली पकड़कर अपने साथ नई उड़ान उड़ा ले गया। नींद में चलने वाले किसी रोगी की तरह वो चरण के पीछे पीछे चल रही थी। दीर्घ स्थायी अनाहार की निष्ठुर प्रक्रिया ने जिस मांसपेशियों को अब तक जटिलता की गांठों में बांध दिया था, वो स्वयं ही फटाफट खुलने लगी। उस अरण्य की निबिड़ता के स्वप्न लोक को चीरती हुई चंदन बढ़ती जा रही थी। जिस नदी की अनजान गहराई में वो डरती कांपती कर्णधार विहीन तरुणी सी डगमगाती चली आई थी, उसी पर वो अब ऐसे गहरे आत्मविश्वास के साथ चली आई थी जैसे वो अज्ञात जलराशि नहीं, घर के सामने का चिर परिचित लॉन हो। अब आगे चंदन के साथ क्या होता है, इसके लिए सुनिए भैरवी का भाग दो।